नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel BAMS tutorial में। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेके आए हैं द्रव्य गुण जो हमारा paper1 होता है उसकी सीरीज़ जो हमारी चल रही थी, तो उसमें हम कितना पोर्शन कवर अप कर चुके हैं। हम द्रव्यगुण शास्त्र की ये परिभाषा वाला पूरा टॉपिक कवर अप कर चुके हैं। आप, अ, पहले वाली वीडियो में अगर आपने नहीं देखा तो आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे द्रव्य विज्ञान, ठीक है। ये सारे टॉपिक्स आज हम कवर करेंगे। आज की वीडियो में हम द्रव्य की निरुक्ति, व्याप्ति, उसकी परिभाषा, उसका पंचभौतिकत्व और द्रव्य का वर्गीकरण जो कि संहिता और निघंटु द्वारा बताया गया है, तो वो सभी हम अपनी आज वाली वीडियो में क्लियर करेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। अगर हम बात करें सबसे पहले द्रव्य की, तो द्रव्य विज्ञानीय में हम पढ़ते हैं द्रव्य विज्ञानीय अध्याय। तो इसमें हम सब कुछ द्रव्य के बारे में पढ़ेंगे कि भाई द्रव्य है क्या, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं syllabus के अकॉर्डिंग, जैसे कि आपका दे रखा है syllabus, अ, तो हम देखते हैं द्रव्य की निरुक्ति। तो द्रोगतु धातु में यत प्रत्यय लगाने से द्रव्य शब्द बनता है, जिसका अर्थ होता है वस्तु या पदार्थ, ठीक है। द्रोगतु धातु में यत प्रत्यय लगाने से क्या बनता है, द्रव्य शब्द बनता है, और जिसका अर्थ होता है वस्तु या कोई भी पदार्थ। अब बात कर लेते हैं इसकी व्याप्ति। तो व्याप्ति कैसे होगी इसकी, देखिए जो पदार्थ परिणाम को प्राप्त होता है या संयोग विभाग को प्राप्त होता है उसे हम क्या बोलते हैं, द्रव्य बोलते हैं, ठीक है। उसे हम क्या कहते हैं, द्रव्य। अब बात कर लेते हैं द्रव्य की डेफिनेशन या लक्षण भी। अगर आपसे, अ, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू में ये पूछा जाए कि लक्षण या परिभाषा लिखिए, आप दोनों चीज़ें कॉमन लिख सकते हैं। तो चलिए फिर देखते हैं। तो द्रव्य की परिभाषा की बात करें तो हम श्लोक के साथ देखेंगे। ये श्लोक हमने जो दे रखा है, यत्र आश्रिता कर्म गुणा कारणम समवायि यत, मतलब यत्र आश्रित कर्म और गुणा, जिस पदार्थ पर कर्म और गुण समवायी संबंध से आश्रित हो, ठीक है। और दूसरे वाले हम देखते हैं कारणम समवायियत, मतलब जो कार्य द्रव्य का समवायी कारण हो उसे हम क्या कहते हैं, द्रव्य कहते हैं, ठीक है। ये तो हो गई इसकी मेनली जो डेफिनेशन हमें देनी है। और इसके साथ साथ हम ये चीज़ भी लिख सकते हैं जो रस आदि पंच पदार्थ होते हैं, देखो हम इसका जो बेसिक है ना वो हम क्लियर करके आ चुके हैं द्रव्य विज्ञानियम शास्त्र परिभाषा वाले जो अध्याय हमने इससे पहले कवर अप किया था, ठीक है। उसमें हम इसका सारा बेसिक, अ, जो हमें द्रव्य पार्ट ए में जो मेनली हमें पढ़ना है तो वो सारे बेसिक्स हम क्लियर करके आ चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा तो पहले जाके आप वो वीडियो देख ले, ठीक है। फिर हम बात करते हैं जो रसादि पंच पदार्थ होते हैं, जैसे कि रस, गुण, वीर्य, विपाक और प्रभाव, ये सब कहाँ होते हैं, ये द्रव्य के अंदर होते हैं, ठीक है। तो ये सब क्या होते हैं, जिस पदार्थ पर आश्रित होते हैं उसे हम क्या कहते हैं, द्रव्य कहते हैं, ठीक है, तो मेनली हमने तीन चीजें आपकी कवर अप कर ली है, द्रव्य की परि निरुक्ति, व्याप्ति और इसकी परिभाषा। अब हम बात करते हैं द्रव्य के पंच भौतिक तत्व के बारे में। तो जो द्रव्य होता है वो कारण और कार्य भेद से कैसा होता है, दो प्रकार का होता है। और कारण द्रव्य कितने होते हैं, नौ होते हैं। कौन कौन से? पंच महाभूत। पंच महाभूत क्या क्या होते हैं हमारे? पृथ्वी, जल, अग्नि, आकाश और वायु, आत्मा, मन, काल, दिशा। ये नौ कौन होते हैं? ये कारण द्रव्य होते हैं। ठीक है, अब देखिए जो ये नौ द्रव्य होते हैं उनके अलावा जो बाकी इस संसार में जितने भी द्रव्य हैं वो सब क्या होते हैं, कार्य द्रव्य होते हैं। कार्य द्रव्य एक टाइप से क्या होते हैं, जिसमें मन और आत्मा की स्थिति नहीं होती है। ठीक है, और जो देखिए जैसे कि हमने बताया कि जो कारण द्रव्य होते हैं उनसे ही कार्य द्रव्यों की उत्पत्ति होती है। जो कि का, जो कारण द्रव्य होते हैं वो मौलिक होते हैं, वो सृष्टि में सबसे पहले उनकी उत्पत्ति हो जाती है और उसके बाद ही ये सभी कार्य द्रव्य उत्पन्न हुए हैं। तो जो कारण द्रव्य होते हैं वो कितने होते हैं, नौ होते हैं, पंच महाभूत, मन, आत्मा, काल, दिशा। ठीक है, मन और आत्मा तो कार्य द्रव्य में नहीं होती है। ठीक है, और काल और दिशा होते तो है लेकिन समवाय संबंध नहीं होता है, निमित्त कारण होता है उनकी उत्पत्ति में। तो मेनली क्या बचे, मेनली पंच महाभूत बचे। तो पंच महाभूत जो होते हैं उनसे ही द्रव्य की उत्पत्ति मानी गई है। और जो ये हमारा द्रव्य गुण शास्त्र है ना, इसमें जब भी हम द्रव्य की बात करेंगे तो आपको क्या ग्रहण करना है, कार्य द्रव्य ग्रहण करना है। कार्य द्रव्य या निर्जीव द्रव्य भी बोलते ही नहीं हम। इनकी उपयोगिता होती है, मतलब द्रव्य गुण शास्त्र में और जो हमारे चिकित्सा क्रम में हम कार्य द्रव्यों का ही उपयोग करते हैं क्योंकि ये निर्जीव होते हैं। ठीक है, तो मेनली हमने इसी में यही डिस्कस करना था इनके पंच भौतिकत्व में। हाँ, एक बात और, अगर आपको ये handwritten notes चाहिए तो Telegram channel का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहाँ से जाके काफ़ी सारे नोट्स हमारे वहाँ पे है, आप वहाँ से जाके नोट्स ले सकते हैं। तो चलिए अब आते हैं अपने सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे। जो मेनली बात करें तो ये टॉपिक दस नंबर की वेटेज तो मेनली लेता ही लेता है। अगर आप BAMS सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हो तो ये आपके दस नंबर पे डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं द्रव्यों का वर्गीकरण। तो देखो हमारे जो आचार्य है उन्होंने कई आधारों पर द्रव्य का वर्गीकरण किया है। तो हम यहाँ पे बेसिस बात करेंगे संहिता और निघंटु के अकॉर्डिंग द्रव्य के वर्गीकरण के बारे में। ठीक है, तो देखते तो देखो सबसे पहले इन्होंने वर्गीकृत किया है द्रव्य को कार, कारण व कार्य भेद से। ठीक है, सेकंड चेतन अचेतन भेद से, उत्पत्ति भेद से, योनि भेद से, प्रयोग भेद से, रस भेद से, वीर्य भेद से, विपाक भेद से, दोष कर्म भेद से, ठीक है, और उद्भव भेद से, आकृति भेद से और व्यय भेद से। ठीक है, तो अब हम आगे एक एक करके सभी को डिस्क्राइब करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कार्य व कारण भेद से। जो द्रव्य होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, कारण द्रव्य और कार्य द्रव्य। जो कारण द्रव्य हम बता चुके हैं वो नौ होते हैं, पीछे हमने काफी डिटेल में इसके बारे में हमने बात की है। तो कुछ टॉपिक्स नहीं सॉरी कुछ पॉइंट्स जो हमने डिस्कस किया है वो आप इसमें लिख सकते हैं। और जो कार्य द्रव्य होते हैं वो निर्जीव द्रव्य होते हैं, द्रव्य गुण शास्त्र में उन्हीं को शामिल किया जाता है, द्रव्य शब्द से ग्रहण किया जाता है। ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल हम दे सकते हैं हरित की, आमलकी, तो ये सारे जितने भी द्रव्य है ये सब क्या है, कार्य द्रव्य है। ठीक है, चेतन व चेतन भेद से भी द्रव्य को दो वर्गों में विभाजित किया है। चेतन द्रव्य वो होते हैं जो इंद्रियों से युक्त होते हैं और अचेतन कौन से होते हैं, जो इंद्रियों से रहित होते हैं। ठीक है, अब जो चेतन द्रव्य होते हैं वो पुनः दो भेद से वर्गीकृत किए गए हैं, अंतःसंज्ञ और बहिसंज्ञ। तो अंतःसंज्ञ की अगर बात करें तो चेतना की इनमें पूर्ण अभिव्यक्ति नहीं होती है। मतलब जैसे कि आपने देखा होगा जो सूरजमुखी होता है, जहां जहां वो सन जाता है वहां वहां वो घूमता है, तो उसमें पूर्ण रूप से अभिव्यक्ति जो है चेतना पूर्ण रूप से नहीं है, पर कुछ मात्रा में उसमें चेतना प्रेजेंट है। ठीक है, तो वो हो गए अंतःसंज्ञ। और बहिसंज्ञ कैसे हो गए, जैसे जीव जिनमें पूर्ण अभिव्यक्ति होते हैं, जो बिल्कुल सफूट लक्षण दिखाते हैं चेतना के, जैसे कि हम जैसे प्राणी जैसे चलते हैं जीव, ठीक है, आपने देखे होंगे। अब देखिए अचेतन द्रव्य की हम बात कर लेते हैं। तो अचेतन कौन से होते हैं, जो इंद्रियों से रहित और चेतना से भी रहित हो, जिनमें चेतना का अभाव हो, जैसे कि भौम द्रव्य, भूमि, पत्थर, ये सब क्या है, अचेतन द्रव्य है। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं योनि भेद से द्रव्यों की। तो योनि भेद से अगर हम द्रव्य की बात करें तो तीन प्रकार के होते हैं द्रव्य उत्पत्ति से, जांगम द्रव्य, औद्भिद द्रव्य और पार्थिव द्रव्य। जांगम द्रव्य क्या कैसे होते हैं, जो जीव जंतु से उत्पन्न होते हैं, ठीक है, सॉरी जीव जीव से उत्पन्न होते हैं। औद्भिद द्रव्य कौन से होते हैं, जो ये हमारे पेड़ पौधे, ये जमीन से जो उत्पन्न होते हैं, ठीक है, पृथ्वी से फूट कर बाहर आते हैं। और पार्थिव द्रव्य कौन से होते हैं, जो जो हमारे खदानों टाइप में पाए जाते हैं। ठीक है, तो जांगम द्रव्य की अगर हम बात करें तो ये चार प्रकार के होते हैं, जरायुज, अंडज, स्वेदज और उद्भिज। जरायुज कौन से होते हैं, जो प्लेसेंटल होते हैं, जो गर्भ में जरायु से आवृत होते हैं, जैसे कि पशु, प्राणी, ये सब। और उनसे जो हमें द्रव्य प्राप्त होते हैं, जैसे कि जो गाय भैंस वगैरह से हमें क्या प्राप्त होता है, दूध, दही, तो ये सब क्या है, ये सब जरायुज द्रव्य है। अंडज द्रव्य कौन से होते हैं, जो जो प्राणी मतलब जो भी जीव होते हैं जो अंडे से उत्पन्न होते हैं, जैसे कि पक्षी, तो उनसे हमें मांस वगैरह जो मिलता है वो क्या है, अंडज द्रव्य है। स्वेदज कौन से होते हैं, जो श्वेत से उत्पन्न होते हैं, कृमि वगैरह। और उद्भिज कौन से हैं, जो थोड़े दिन भूमि में अंदर रहते हैं, बाद में उसको फाड़ कर बाहर आते हैं, ठीक है। औद्भिद, औद्भिद द्रव्य की हम बात कर लेते हैं तो औद्भिद द्रव्य भी चार प्रकार के होते हैं, वानस्पत्य, वनस्पति, विरुद्ध और औषध। वानस्पत्य कौन से होते हैं, जिसमें फूल और फल दोनों होते हैं, जैसे कि आम, ठीक है। वनस्पति कौन से होते हैं, जिसमें फूल, जिसमें फूल नहीं आते लेकिन फल आ जाते हैं, जैसे वट और गूलर। और विरुद्ध की अगर बात करें तो मेनली ये क्या होती है, लताएं होती है, जैसे गिल, गिलोय की बेल देखी होगी आपने, इस टाइप से। औषध कौन से होते हैं, जो फूट कर, मतलब जो पक कर फूट जाते हैं, जैसे कि जौ, गेहूं आदि, ठीक है। अब बात कर लेते हैं पार्थिव द्रव्य की, जो पृथ्वी के नीचे से निकलते हैं, वो दो अवस्था में हमें प्राप्त होते हैं, प्राकृतिक और यौगिक, जैसे कि पारद आप पढ़ोगे Ras shastra में, ठीक है। तो प्राकृतिक और यौगिक, यौगिक का मतलब लो, ठीक है। तो अब हम आगे बात कर लेते हैं उत्पत्ति भेद से। अब देखिए, जैसे कि हम बात कर चुके हैं सब द्रव्यानाम पंचभौतिकत्व, ठीक है, ये इसका श्लोक है। तो अगर हम देखिए उत्पत्ति भेद से देखें तो जो द्रव्य होते हैं वो पंच भौतिक होते हैं, मतलब जो द्रव्य की उत्पत्ति होती है वो पंच पंच महाभूत से मानी गई है। तो जिस द्रव्य में जिस पंच महाभूत की प्रधानता होती है उसी के अनुसार उसको जो है संज्ञा दी जाती है। तो इस आधार पर हमने जो है द्रव्यों को वर्गीकृत किया है पांच भेदों में, ठीक है। तो एक एक करके हम सभी के पंच पदार्थों का भी वर्णन करेंगे, इसमें इसको हम अच्छे से डिस्क्राइब करेंगे। तो पार्थिव द्रव्य की अगर पार्थिव द्रव्य, आप्य द्रव्य, आग्नेय द्रव्य, नाभस द्रव्य और, और एक और बच गया हमारा वायव्य द्रव्य, ये पांच प्रकार के हमने द्रव्य माने गए हैं उत्पत्ति भेद से। तो एक एक करके हम सबके गुण देखते हैं। तो जो पार्थिव द्रव्य होते हैं उसमें पृथ्वी महाभूत के गुण होते हैं, मेनली वो गुरु और कठिन होगा। रस की बात करें तो कषाय और मधुर होगा, और जो विपाक होता है गुरु होगा। और कर्म क्या करते हैं, मेनली पार्थिव द्रव्य बृंहण आदि का कार्य करते हैं। और जो इंद्रिया अर्थ है, जो इंद्रिया इंद्रियों का अर्थ है वो क्या है, उनका गंध है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं जलीय या आप्य द्रव्य की। तो इसके गुण कौन कौन से होते हैं, सांद्र और द्रव। रस क्या होंगे इसके, मधुर, कषाय। विपाक क्या होगा, गुरु होगा। और कर्म क्या करता है, जल जलीय द्रव्य क्या कर्म करेंगे, क्लेदन या स्नेहन। और इसका जो इंद्रिय द्वारा जो अर्थ होगा वो कौन सा होगा, रस होगा। अब हम बात कर लेते हैं आग्नेय और तेजस द्रव्य की बात करें हम तो वो कौन कौन से होते हैं, उसके जो गुण होते हैं वो होते हैं उष्ण, तीक्ष्ण, रस होता है कषाय, तिक्त, विपाक होता है गुरु, वो सॉरी लघु। देखो पृथ्वी और जल जो द्रव्य का होता है उनका ही सिर्फ जो विपाक होगा वो गुरु होगा, और बाकी तीन महाभूत महाभूतों से युक्त द्रव्यों का जो विपाक होगा वो लघु होगा, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं इनके कर्म की। तो ये क्या करते हैं, दीपन और पाचन का कार्य करते हैं। और जो इसका इंद्रियों का अर्थ होगा वो कौन सा होगा, तेज।
अब हम बात कर लेते हैं नाभस द्रव्य की। तो मेनली जो आकाश होता है वो कैसा होता है, विशद सूक्ष्म होता है, ठीक है। जो इसका रस होगा वह अव्यक्त होगा, विपाक होगा लघु, मैंने बताया तीनों का लघु होगा, और पृथ्वी और जल का क्या होगा, गुरु होगा। कर्म क्या करेगा, लघुता उत्पन्न करेगा, और इंद्रियार्थ इसका क्या होगा, शब्द, ठीक है। अब बात कर लेते हैं वायव्य द्रव्य की। तो ये कैसे होते हैं, रुक्ष और खर होते हैं। इसके गुण देखो, जो रस होंगे वो दो, जो पृथ्वी और जल का था वो क्या था, मधुर और कषाय दोनों का सेम था। ऐसे ही आग्नेय और वायव्य का आप इजीली याद कर सकते हैं, दोनों के क्या होंगे, कषाय और तिक्त। विपाक की बात करें तो विपाक कैसा होगा, लघु होगा। कर्म क्या होगा, कृशता उत्पन्न करना या रुक्षता उत्पन्न करना, और इंद्रियात क्या होगा, स्पर्श, ठीक है। तो ये हमारे हो गए उत्पत्ति भेद से। अब हम बात करेंगे प्रयोग भेद से बात करें तो औषध दो प्रकार का होता है। औषध द्रव जो सॉरी प्रयोग भेद से बात करें तो द्रव्य दो प्रकार का होता है, औषध द्रव्य और आहार द्रव्य। जो औषध द्रव्य होते हैं वो वीर्य प्रधान होते हैं, जैसे कि जो क्या करते हैं हमारे शरीर में जाके शीत और उष्ण गुण की उत्पत्ति करते हैं, तो वो मेनली औषध में दिए जाते हैं जब हमारे दोष प्रकोपित या अप्रकोपित हो जाते हैं। जो आहार द्रव्य होते हैं वो हम अपनी उसको धातु के पोषण के लिए, हमारा शरीर स्वस्थ बना ले उसके लिए हम उनका यूज करते हैं आहार द्रव्य का। जो क्या होते हैं, रस प्रधान होते हैं, जिससे क्या होता है धातुओं का पोषण होता है। अब इनके एग्जाम्पल्स की बात करें, जो औषध द्रव्य होते हैं जैसे सौंठ, पीपली, और जो आहार द्रव्य होते हैं वो होते हैं यव और शाली, ठीक है। अब हम रस भेद से बात करते हैं। रस भेद से रस हमारे कितने हुए, छह होते हैं। तो अगर हम देखें तो जो द्रव्य होंगे वो भी छह रसों से युक्त होकर छह प्रकार के हो जाएंगे, ठीक है। तो इसको हमने रस स्कंद टर्म से डिनोट किया है, और इसको अगर हम देखें तो ये भी छह प्रकार के होते हैं, मधुर स्कंद, अमल स्कंद, लवण स्कंद, कटु स्कंद, तिक्त स्कंद और कषाय स्कंद, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं वीर्य भेद से। तो वीर्य वैसे तो आठ प्रकार का भी होता है और दो प्रकार का भी होता है, लेकिन हम दो प्रकार से ही वर्णित किया हमने द्रव्यों को। जो द्रव्य होते हैं वो दो प्रकार से वर्गीकृत किया है, दो वर्गों में बांटा गया है, शीत वीर्य और उष्ण वीर्य द्रव्य, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं विपाक भेद से। तो विपाक भेद से हमने द्रव्यों को तीन वर्गों में विभाजित किया है, मधुर विपाकी द्रव्य, अम्ल विपाकी द्रव्य और कटु विपाकी द्रव्य, ठीक है। तो अगर हम देखें जो ये मधुर विपाकी द्रव्य होते हैं वो मधुर और लवण रस से युक्त होते हैं। अम्ल विपाकी द्रव्य कौन से होते हैं, जो अम्ल रस से युक्त होंगे उनका अम्ल विपाक होगा, और जो कटु तिक्त कषाय रस से युक्त होंगे उनका कटु विपाक होगा। अब हम बात कर लेते हैं कर्म भेद से। जो हमने द्रव्य को तीन तीन वर्गों में विभाजित किया है, तीन वर्ग कौन कौन से हैं, दोष प्रशमन, धातु प्रदूषण और स्वास्थ्य हित। दोष प्रशमन कौन से, जो दोष को शांत करते हैं। धातु प्रदूषण कौन से, जो जो धातु वो जो धातुओं को दूषित करते हैं। जैसे कि विष लिया हमने, विष ने क्या किया, त्रिदोषों को प्रकुपित कर दिया, ठीक है। दोष प्रशमन क्या कर रहे थे, जो शांत कर रहे थे। धातु प्रदूषण जो दोषों को प्रकुपित करते हैं, और स्वास्थ्य हित के मतलब क्या होगा, जो स्वास्थ्य के लिए हितकारी द्रव्य होंगे। अब अब बात कर लेते हैं उद्भव भेद से। जो द्रव्य होते हैं वो कैसे कहाँ उद्भव होते हैं। तो द्रव्य दो प्रकार के होते हैं, जो स्थलज का मतलब जो भूमि पर आ, उद्भव होते हैं और जलज का मतलब जो जल में उद्भव होते हैं। जलज जैसे समुंदर, नदी, तालाब, ठीक है। और स्थलज में जो भूमि पर होते हैं जैसे कि आमलकी वगैरह, ये सब भूमि पर होते हैं मेनली। अब हम बात कर लेते हैं आकृति भेद से, मतलब जैसे इनका आकार होता है, शेप। तो अगर देखें आकृति भेद से तो एक तो वृक्ष होता है, हर्ब होती है, श्रब होते हैं, ठीक है, तो ये सब होते हैं। जैसे कि वृक्ष हो गया, अगरू, ये एग्जाम्पल दे सकते हैं हम। गुल्म हो गया, मतलब हर्ब, अक्र झाड़ जिसे बोलते हैं। शुक्र जो इससे थोड़ा छोटा होता है, झाड़ी होता है वो भी, जैसे अश्वगंधा। लता का मतलब जो बेल होती है, जैसे गिलोय, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं वय भेद से, मतलब एज, ठीक है। तो कुछ द्रव्य तीन प्रकार के होते हैं, एक व, एक वर्षायु द्रव्य, द्विवर्षायु द्रव्य और बहुवर्षायु द्रव्य। मतलब जैसे कि जो द्रव्य सिर्फ एक वर्ष तक जीवित रहता है, जो द्रव्य दो वर्ष तक जीवित रहता है, जो द्रव्य बहुत वर्षों तक जीवित रहता है। जैसे कि एक वर्षायु कौन से होंगे, जौ और गेहूं। द्विवर्षायु कौन से होंगे, मूली और शलगम। और बहुवर्षीय कौन से होंगे, नीम और आम, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, आपका ये पूरा अध्याय खत्म होता है। और नेक्स्ट हम बात करेंगे गुण विज्ञानीय अध्याय पे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कर दो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।